जैहिन देखे चाइना का एक इतिहास रहा है कि वह एक कम्मिनिस्ट कंट्री है और अपने देश के अंदर हो रहे है विद्रों को दबाने के लिए अपनी जनता को मीडिया से दूर रखता है और विदेशी आकरमड या किसी छोटे मोटे लड़ाई का सहरा लेता है ताकि वहा इसने ताइवान के इसे क्या नमे और नाचल परदेश को अपना दक्षणी तिबबत कहता था ऐसा नहरू के समय हुआ था अभी यहां पर सी जिंपिंग सी जिंपिंग जो है इसके हमें भी बहुत तेजी से बिरोध हो रहा है चाइना में सी जिंपिंग के खिलाब बहुत तेजी से बगावत हो रही है इसने भी वही सहरा लिया जनता का ध्यान भटकाने के लिए इसने भी भारत से लड़ाई थोपने के लिए कई चाइनीज सब का एक भी भारतियों को किसी भी तरह की गंभीर चोट नहीं आई यह नहीं कोई भारतिय साइनिक सहीद हुआ है यह हमारे रक्षा मंतरी का खुद का संसद में दिया हुआ स्टेटमेंट था और वहीं चाइनीज मीडिया इस पर एकदम चूप है जब चाइनीज पीटाते हैं समना तो एकदम चूप हो जाते हैं आपको याद होगा जून 2020 पीटाया था च्छों महीन अबाद बोलाते हैं यहां आम लोग पीटा गया है उसे इत्ती होता है आके भाज जहाज थे सब वो कई बार उत्राखंड के पास में मडराने लगे सब उत्राखंड के पास मडराने के भी कई रीजन है उत्राखंड में अभी भारत और अमेरिका की सेना यहां बहुत करीब नंदा देवी परवत के पास आकर चाइना के पास युद्धव्यास की इसी लिए वो अपने drone को और उसने सबसे बड़ा जो बंबरसक जहाज बना है S20 ये बंबरसक जहाजों को भारत के सीमा के पास उड़ाते रहता है तो भारतिय सेना भी अपनी वाई से एर फोर्स को तुरत एक्टिवेट कर देती है और एर फोर्स भी उपर से जाके वर्णिंग देने लगती है अगर इधर के रहोगे तो तुम्हेरा भी इलाज कर दिया जागा बढ़िया से चाइना को पता चल गया है कि भारत की अब विदेश नीती जो है काफी एग्रेसिव हो गई और यह होना भी चाहिए हमें अपने दुस्मनों को पहचानने में छणिक भी देर नहीं करने चाहिए एर इंडियन एयर फोर्स अब काफी तेजी से चाइना का मुकाबला करने लगती है चाइना के साथ समस्या यह है कि यहां पे तिबबत है तिबबत का पठार इतना उंचा है कि यहां पे कितना भी बहतरीन जहाज दे दीजे जबकि भारत का जहाज तो इधर ही रखा हुआ है आप पर इसके लिए जादे उधर नहीं है इसी को जादे दिक्कत आता है आपको बता होगा तिब्बत और हिमाले के ऊपर से कोई कमर्सियल जहाज जाते भी नहीं है समयाब तो इंडियन एयर फोर्स काफी एग्रेसिव में इसमें आगे बढ़ी है लेकिन चाइना इसे अन्य जगहों से जहना चाह रहा है पाकिस्तान के सहरे घहर ना चाहा रहा है इसे मलक्का को इधर, हा फेस चारों से चाइना भारत को घहना चाहा रहा है हलागी भारत भी इससे अब counter attack के mood में आ गया है भारत अपने वाईशेना की ताकत को लगातार बढ़ा रहा है एर बेसे को भारत बढ़ाया जा रहा है अभी गुजरात में दीसा एर बेस का सिला नियास किया गया यह एर बेस बहुत जरूरी था दीसा एर बेस कहा है उससे पह लिखेंगे तो यह भारत के और मिलेगा यह उसने पाक अकुपाइट कस्मीर है पी ओके पर कपजा कर लिया यहां पर अगर आप द्यान देंगे तो यह चाइन पाकिस्तान के बहुत सारे एर बेस है जिसमें एक ठो यहां साहबाज एर बेस इसका बहुत परसीद है यहां F- यह कुछ जगा पूछन पूछते हो है यहां मीरपूर इर बेस शुकूर एर बेस और यहां साबाज एर बेस यहां पर इन एर बेस भारत में अंदर तक हमला किया जा सकता था इसको का उंटर करने के लिए जोद्पूर में फलोडी एर बेस घुजरात के कच्छ में नलिया एयर बेस था तो यह यहां से इसे काउंटर किया जा सकता था इसे काउंटर किया जा सकता था लेकिन अभी PM मोदी ने यहां पर एक दीसा एयर बेस का उधगाटन किया दीसा एयर बेस जो है अब यहां से और अंदर तक आउंटर अटेक किया जा सकता है तो यह एयर बेस भारत अब अपने जितने भी airbase है, उसको उसमें जो जहाजों को रखने के लिए bunker है, उसे अब नए model से upgrade कर रहा है, उसके नामे next generation hardened aircraft shelter, ये इतने मजबूत होते हैं, कि रनवे के बाद जहाज को अगर इसमें ले आ देते हैं, तो इसके उपर 1000 किलो कभी bomb गिरा दिया जाता है, इसक PC के अंदर था, जहाज इसके अंदर था, इसको रखके तोड़ा है सब, ये उपर वाला blast हो गया है, जहाज चुप चाप निकल के चला गया, तो ये भारत इसको बहुत तेजी से अपने हर एक airbase में इसको ला रहा है, ताकि जहाज जो है airbase पे भी safe रह सके, ताकि युद्र के स्थिती में counter attack किया जासे के, भारत इसको बहुत भली भाती से समझ गया है, कि अब हम लोगों को aggressively आगे बढ़ना पड़ेगा, क्योंकि चाइना लगातार हमें घेरते आ रहा है, इसलिए भारत ने अपने यह तो गया, अफगानिस्तान, अफगानिस्तान के लोगों को भ भारत से बहुत लगा हो रहता है, तो अफगानिस्तान भारत में relation अच्छा है, लेकिन पियो के कप्जा करने को ऐसे direct connection नहीं है, यहाँ पर है आपका तजाकिस्तान, यह ताजिकिस्तान जो जगह है, यहाँ पर भारत दो ठो एर बेस ले रखा है, यहाँ से हम चाइना के ल पाकिस्तान में कर सकते हैं, यह तबसे ज़्यादे काम कब करेगा, चाइना यहाँ पर सड़क बना रहा है, CPEC, चाइना पाकिस्तान एकनोमिक करीडोर, इसको इधर से तो अटेक करता ही हो सकता है, इस एर बेस के थूरू यहाँ से भी अटेक किया जा सकता है, इसलिए भा भारत बहुत तेजी से अगने कदम आगे बढ़ा रहा है, लेकिन चाइना का सोच क्या है, वो सिल्क रूट के माध्यम से भारत को घेरना चाहरा है, लेकिन चाइना की टेंसन क्या है? फ़ो मलाका के पास यहाँ से भारत को, यह उसक लिए सबसे बड़ी समस्या है, क्योंकि यहां से या तो मलक्का से होके निकलेगा या तो सुन्डा से होके निकलेगा अगर मलक्का से होके निकलेगा तो अंडमांडी को बार में कुछ आएगा और अगर सुन्डा से होके निकलेगा तो कोकोस में कुछ आएगा देखिए कोकोस आइलेंड हमारा नहीं देखिए कोको के पास है हम ही लोग का था नेरू ने गिफ्ट दे दिया यह को कोज आइलेंड जो है यह आस्ट्रेलिया का है लेकिन आस्ट्रेलिया से हम लोगों ने समझोता कर रखा है कि एक दूसरे के बेस का इस्तमाल करने के लिए तो इसका इस्तमाल हम लोग कर सकते हैं यहां से के नहीं आना चाहता है, वो direct सड़क के माध्यम से अपने सामान को यहां लाता है और इस रास्ते से निकल जाता है यहाँ पर उसने बहुत बाड़ी सड़क बना रखी है इस सड़क के चारो और फेक्ट्री, पेट्रोल पॉंप, होस्पीटल, अलग अलग जो को खोल रखा, इसका नाम है CPEC CPEC को काउंटर करना भी बहुत जरूरी है जो गवादर पोर्ट से जुड़ता है यहाँ पर CPEC के लिए यहाँ पर हमको एनी एरबेस और फारखोर एरबेस यहाँ से काउंटर कर देंगे और यहाँ इरान का चाबाहर बंदर का हम इसे काउंटर करके आईसोलेट कर सकते हैं इसलिए रेडी रहने के लिए जरूरी है अलगि भारत के पास इसके अलावे भी बहुत सारी संभावना है यहाँ पर चाइना इतना तेजी से एस्पांड किया कि अफरीका का दे से जीबूती जीबूती में इसने अपना एक सैने अड़ा ले लिया अब जीबूती समुदर का इतना पतला रास्ता है कि अगर यहाँ स्वेज नहर से कोई भी जहाज यूरोप से आईगी तो उसे जीबूती से जाना ही पड़ेगा और जीबूती पे उसने एक भाड़े पे सैने अड़ा ले लिया है लेकिन अच्छी बाती है कि जहाँ इसने सैने अड़ा लिया है वहाँ से थोड़ी दूरी पर फ्रांस का भी सैने अड़ा है और हमारा और फ्रांस का समझोता है कि हम एक दूसरे के साइन अड़े का इस्तेमाल कर सकते हैं तो यहां ही पईसादे के साइन अड़ा ले रहा है भारत वहां इसा ही पहुंच सकता है इसके अलावे जरूरी है भारत सरकार को कि यहां पे यमन में अभी असांती फैली यमन का यह सोकोतरा आइलेंड भारत के सकता है लेकिन अभी यमन के सोकोतरा आइलेंड पर किसी का ध्यान नहीं गिया यहां पे करना चाहिए सरकार को आगे बढ़ना चाहिए चाइना ने इतना जादे मात्रा में लोन दे रखा है अफ्रीकी देशों को कि उन्हें अपने कर्ज के जाल में फसा लिया और इस जाल म हम अपने बंदरगा बनाएंगे और आपको पता है कि चाइना अगर बंदरगा बना दिया तो वहाँ अपनी पंडू भी नौसेना की जहाजों को लाएगा हम लोगों की लाकों सिस्यों के बावजूद चाइना का जहाज यहां पर अपना लंगर डाल ही दिया इसलिए इसे काउंटर करने के लिए भी भारत के पास कई सारे द्विप हैं सेसेल्स का जन्चीन आइलेंड जिसमें बहारत अपना मतलब बेस बनाने वाला है सेसल hase यहाँ पर मौरिशस में अगलीगा दूइप है यह दोनों दूइप यहां से काउंटर अटेक के लिए यहां पर एबिलेबल हो सकते हैं तो कहने का सिंस यह है कि भारत को पहले से अब रेडी रहना चाहिए क्योंकि चाइना में जहां उथल पुथल होगा तो सी जिंपिंग अपने देश उसे में कई सारे चीजे चेंज हो गए व्यूखें यूद में ट्रोन ने पूरी तरह से कम्पलीट सेनेरीयों को ही चेंज कर दिया तुर्की जैसा देश ड्रोन के मामले में इरान जैसे ड्रोन के मामले में बहुत तेजी से आगे बढ़े हैं तुर्की का कौन सा ड्रोन यूक्रेयन में तवाही मचाया और रूस जैसे सक्तिसाली देश को इरान से क्यों ड्रोन मंगाने पड़े इसे भी हम लोग समझेंगे